वॉइस ओफ उर्दूलाया यॉरप में मौजूद पाकिस्तानियों के लिए सुनेहरी मौका अगर आप बिजनिसमेन है और कुरोना की वज़ा से आपका बिजनिस मान पड़ चुका है और आप फिर से अपने कस्टमर्स को मुदवचा करना चाहते हैं तो ना हो परेशान क्योंकि अब अपने बिजनिस को जर्मनी, नेधरलेंड, फ्रांस, इटली और बेलजियम में प्रोमोट करें वो भी इंतहाई कम रेट पर हम करेंगे आपके कारोबार की प्रोमोशन, सोशल मीडिया और हमारे चैनल वॉइस ओफ उफ उर्दू टीवी और अखबार पर तो अभी राप्ता करें हमारे बिजनिस आफिसे से बिजनिस एड़ोटाइजमेंट के लिए राप्ता करें याण याण वंटाइब राप्ता करेंश और ए राप्ता ब्ल Ó ये श्यवशन, ओर भर व्हाट नॉर्ट राप्ता करेंग मेंगेंट्री नाहीं फ्टाइब चालेब भर छो फ्टाप्र ये। वो नेधरलेंड के लिए इम्रान इक्बाल वाट्साप नमर 00316841212157 स्तनामों अलेकों मैं हूं मर्यम नॉमान और आप देख रहे हैं वोईस अफ उर्दू नाजरीन खबर शामिल करते हैं स्याहती मकाम धंड्यानी ट्राक की जो हकूमती अदम तवज्यों का शिकार है सतह समंदूर से 9,800 बुलंदी पे बाक्या ये ट्राक खुबसूरती में तो अपनी मिसाल आप है लेकिन इंतिजा में कि लापरवाही के बाइस शहरी इसकी खुबसूरती देखने से महरूम है तफसिलाद बताएंगी अविटाबाद से वोईस ओफ उर्डू की नुमाइंदा अम्रीन अली अपनी इस रिपोर्ट में पहाडों के दामन से निकलते शफाफ आबशार खुबसूरती के गीत गाती नदियां और शोर मचाते चश्में हरे भरे फलक से बातें करते तनावर दरख पर मुश्तमिल कई एकड़ पर मुहीत बंगला ट्रैक पहाडों के दामन में वाके होने के सबब सियाहों की नजर से ओजल है 45 किलो मीटर सियाहती पती पर ब्रिटिश दौरे हकूमत में 8 से 10 फिर चोड़ा कच्चा ट्रैक बनाया गया था जो के आज खस्ता हाल हो चुका है हकूमत वक्त की तवज्यों के सबब ब्रिटिश दौर का ये खुबसूरत डिग्री बंगला ट्रैक ना सिर्फ पाकिस्तान बलके दुनिया भर के लिए खुबसूरत सियाहती मकाम भी बन सकता है अम्रीन अली वोईस ओफ उर्दू एप्टाबाद मजीद ख़बरों के लिए हमारी वेबसाइट www.voiceofurdunews.nl या फेस्बुक पेज़ पर क्लिक करें इसके इलाव आप हमारा यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब करके मजीद खबरें देख सकते हैं देख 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 एगिर वोईस ओस उन्टूरियोस